हेलो फ्रेंड्स, I am your study mate सारीका रमोला और आज हम करने वाले हिंदी का एक प्रैक्टिस एड्ट जो बहुत इंपोर्टन है इसमें 30 कुश्चन है और आने वाले सभी एक्जाम में आप लोगों को हेल्प करने वाले हैं साथ ही आपको पता चलेगा कि जो उत्राखंड एक्जा स्लेबस कभी तो पूरे स्लेबस से कुश्चन पेपर आ जाता है और कभी आपको देखेंगे कि सारा पांच टॉपिक से ही सारा कुश्चन पेपर किस प्रेकार से बनाया जाता है वो आज आपको देखने के लिए मिलेगा अगर आप हिंदी में जितने भी टॉपिक हैं वो प्लेइलिस्ट में जाके देख सकते हैं हमने डिटेल से पड़े वे हैं साथ ही हिंदी के बहुत सारे प्रेक्टिस से करे वे हैं तो आप उनको प्लेइलिस्ट से कर सकते हैं चले आज का हम देख लेते हैं क्या है क्या इस प्रेक्टिस से स्टार्ट हो रही है ठीक है असुद्ध वरतनी पूछा गया है या असुद्ध वो अपको धियान रखना है ठीक है next है निमलिखित में कौन सा विशेश विशेशन का उथारन है तो right answer हो जाएगा coach 1 next question है निमलिखित में कौन सा वाग के गलत है अब गलत पूछा गया है इन में से असुद्ध वाक के मतलब तो right answer क्या हो जाएगा आँख से आंसु बहने लगा ये क्या है बिल्कुल गलत है next question है निमलिखित में कौन सा सही है अब सही पूछा गया है और right answer क्या हो जाएगा मैं अभिभावक पर शद्धा रखता हूँ ये क्या है बिल्कुल सही वाक्य है next question है निमलिखित में कौन सा सब्ध घोड़े का प्रयायवाची नहीं है इसमें है बाजी सैंधव ये क्या है घोड़े के प्रयायवाची है लेकिन गयंद यहां पे घोड़े का प्रयायवाची नहीं है क्योंकि गयन्द का जो अर्थ होता है वो होता है हाथी उसका प्रयायवाची है ठीक है चले नेक्स है निमलिखित में कौन सा शब्द वर्तनी वाला है तो यहां पे थोड़ा मिस्प्रिंट हुआ है यानि असुद्ध वर्तनी वाला पूछा गया है ठीक है तो राइट आंसर क मूर्ख ब्यक्ति प्रया बहुत बोलते हैं में विशेश विशेशन है तो राइट आंसर क्या हो जाएगा मूर्ख नेक्स कुईशन है दिया सलाई का तत्सम रूप क्या है ठीक है दिया सलाई का तत्सम रूप क्या है यानि संस्कृत रूप क्या है तो राइट आंसर क्या ह दीब शला का इसका राइट अंसर हो जाएगा ठीक है तो अभी तक आपने देखा सुद्ध वर्तनी सुद्ध वाक्य यही पूछे गए हैं विशेश विशेश ठीक है आप देख रहे हैं कैसे कैसे कुछ पूछे जा रहे हैं चलिए नेक्स है इंपोर्टेंट कुछ पूछा प्राग इतिहासी के सटिक भाव को ब्यक्तिकने वाला सही वाक्य है तो राइट अंसर क्या हो जाएगा इतिहास से पूर्व इसका राइट अंसर हो जाएगा ठीक है चलिए अब कुछिन आ जाते हैं विलोम सब्द से रिलेटेड और आपको बहुत सारे कुछिन मिलेंगे और प्रियाईवाची से नेक्स ये निलिखित में कौन सा सब्द अल्प का विलोम है तो इसका राइट अंसर क्या हो जाएगा बहु इसका राइट अंसर हो जाएगा नेक्स इंपॉर्टेंट कोईशन है प्रवत्स्य पत्ति का निम्न मेंसे किस वाक्य के लिए उपयुक्त सब्द है तो राइट आंसर क्या हो जाएगा जिसका पती परदेश जाने वाला हो उसको कहा जाता है ठीक है चलिए नेक्स्ट है निमलिखित विलो मार्थी युग में कौन सा सुद्ध है फिर से विलोम शब्द पूछे गए और इनमें देखना है कि कौन सा युग में कौन सा है तो राइट आंसर क्या हो जाएगा बाएं हाथ से तीर साथने वाले को क्या कहा जाता है सब्बे सांची कहा जाता है ठीक है चलिए अगर आपके पास पूछा जाए कि सब्बे सांची अन्य किसका नाम है तो अरजुन का नाम भी सब्बे सांची है और कभी आपके option में ये न आए कि अगर ये न पूछा जाए कि बाएं हाथ से तीर चलाने वाला ठीक है तो आप उसमें ये भी कर सकते हैं कि दोनों हाथ से तीर चलाने वाले को क्या कहा जाता है सब्बे सांची कहा जाता है ठीक है क्योंकि अर्जुन का नाम सब्बे सांची इसलिए पढ़ा थीक है चलिए नेक्स कोईशिन है निमलिखित में उरवर शब्द का विलोम है फिर से विलोम पूछे गए है और राइट अंसर क्या हो जाएगा उसर इसका राइट अंसर हो जाएगा ठीक है यहीं पर नेक्स क्वेशिन विलोम से रेलेटेट ही आप देख लीजे आहूत का सह तो राइट अंसर क्या हो जाएगा सार्वणामिक विसेशन इसका राइट आंसर हो जाएगा ठीक है चलिए नेक्स्ट कुशिन है निम्न में कौन सा चांद यह चंद्रमा का प्रयायवाची नहीं है यह ध्यान रखना है कि कौन सा है पूछा गया है यह नहीं पूछा गया है तो right answer क्या हो जाएगा? पूसा इसका right answer हो जाएगा, जोकी चंद्रमा का प्रयायवाची नहीं है, ठीके? Next है, प्रतीप का सही प्रयायव क्या है? तो right answer क्या हो जाएगा? विरुध इसका right answer हो जाएगा, ठीके? चलिए next question है, निमलिखी तत्सम तद्भो युग में कौन सा अशुद्ध है? ठीके? अशुद्ध कौन सा इसमें? तत्सम यानि संस्कित और तद्भो यानि हिंदी तो इनमें असुद्ध कौन सा है? तो right answer क्या हो जाएगा? राणी और राणी क्या है? इसमें अशुद्ध है, बागी बिल्कुल सही है, ठीके? चलिए next है, कलव का सही अर्थ देने वाला वाक्य कौन सा है? ये question बहुत बार पूछा गया है, और इसका right answer क्या हो जाएगा? हाथी का बच्चा इसका right answer हो जाएगा, ठीके? next question है, निमलिखित में कौन सा सब्द अर्णी का प्रयायवाची नहीं है, पूछा गया है, और इसका right answer क्या हो जाएगा? पांतर इसका right answer हो जाएगा, क्योंकि अर्णी means क्या होता है? जंगल होता है, और इसमें अगर आप देखेंगे, अटवी, कांतार, विपिन, ये सब अर्णी के प्रयायवाची है, पांतार इसमें अर्णी का प्रयायवाची नहीं है, ठीके? नेक्स अंपॉर्टन्ट कुश्चन, ऐसे कुश्चन भी पूछे जाते हैं, देखें, वाक्यान से रिलेटिट, पहले भी हमने पढ़ाईए, निमलिखित वाक्यान्स के लिए अशक्य सब्द प्रयुक्त होता है, तो right answer क्या हो जाएगा? जो कारे नहीं किया जा सकता है, ठ इस कारे को कभी किया ही नहीं जा सकता, ठीक है, तो इसे ध्यान रखेंगे, नेक्स्ट है, असीती निमलिखित में किस सब्द का तत्सम है, तो right answer क्या हो जाएगा, असी का, नेक्स्ट कुश्चन है, उपाध्याय सब्द किस सब्द का तत्सम है, आप देख रहे हैं, एक से भी एक दो-दो कुछे जाते हैं, इस कुश्चन पेपर को मेरे में करवाने का मकसिद ही था, कि ये वाले पोर्शन को भी अंडरेस्टिमेट नहीं करना है, विलूम परयावाची, तत्सम तदभों को इनको भी अच्छ से तयार करना है, क्योंकि कभी-कभी इस से पूरा भी बन गया है, देख लीजे आप, ठीक है, तो चलिए, नेक्स कुश्चन है, उपादिया कि सब्द का तत्सम है, तो राइट अंसर क्या हो जाएगा, ओजहा का, नेक्स कुश्चन है, चमतकार विशे से बनने वाला विशेशन सब्द है, तो चमतकारिक इसका राइट अंस हो जाएगा, ठीक है, नेक्स कुश्चन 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 है, कौन सा सब्द कमल का प्रयाय नहीं है, पूछा गया है, और राइट अंसर क्या हो जाएगा, तारकेस जो है, वो कमल का प्रयाय वाची या प्रयाय नहीं है ठीक है चलिए next question है निम लिखित में कि सब्द की वर्तनी गलत है तो इसमें अगर आप देखेंगे तो आयोग ने जो आंसर की है उसके according सहस्त्र दिया है लेकिन सहस्त्र बिल्कुल सही है अहल्या भी बिल्कुल सही है अधीन भी बिल्क अच्छा question paper है और कभी कभी हमें ऐसे देखने को भी मिलता है कि किस प्रकार से question बनते हैं ठीक है तो चलिए मिलेंगे हम next वीडियो में एक नई topic की साथ तब तक पढ़ते रहिए धन्यवाद